नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi news. Gangster Papla Gurjar को उम्र कैद, नारनौल कोर्ट का बिमला मर्डर केस में फैसला। छह साल पहले महिला को तेईस गोलियां मारी थी। हरियाणा और राजस्थान के नामी गैंगस्टर विक्रम उर्फ पपला गुर्जर को बिमला मर्डर केस में उम्र कैद की सजा सुनाई गई। हरियाणा में नारनौल के अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश सुधीर जीवन ने दोपहर साढ़े बारह बजे फैसला सुनाया। अदालत ने पपला गुर्जर पर दस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया। फैसले के समय गैंगस्टर पपला कोर्ट में मौजूद था। बिमला मर्डर केस में अदालत ने पच्चीस अक्टूबर को ही पपला को दोषी करार दिया था। मंगलवार सुबह उसे भारी सुरक्षा के बीच कोर्ट लाया गया। पपला गुर्जर ने छह साल पहले बिमला की तेईस गोलियां मारकर हत्या कर दी थी। इस केस के छह अन्य आरोपी संदेह के लाभ के चलते तीन साल पहले बरी हो चुके हैं। ऐलनाबाद में दुष्यंत चौटाला का विरोध, पोहड़का गांव और ऐलनाबाद के मुख्य बाजार में डिप्टी सीएम के काफिले को किसानों ने दिखाई काले झंडे। हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला मंगलवार को सिरसा जिले के ऐलनाबाद विधानसभा सीट में हो रहे उपचुनाव में बीजेपी जेजेपी गठबंधन के कैंडिडेट गोविंद कांडा के समर्थन में प्रचार करने उतरे। इस दौरान पोहड़का गांव की सभा और ऐलनाबाद के मुख्य बाजार में रोड शो के दौरान किसानों ने दुष्यंत का विरोध किया और उन्हें काले झंडे दिखाए। इस दौरान पुलिस और अर्धसैनिक बलों ने सड़क के दोनों तरफ ह्यूमन चैन बनाकर किसानों को आगे आने से रोका। किसानों ने भाजपा और जजपा मुर्दाबाद और गोपाल कांडा मुर्दाबाद के नारे लगाए। हिसार पहुंचे मुख्यमंत्री, एयरपोर्ट के रनवे और अन्य काम का निरीक्षण, चुनाव प्रचार के लिए ऐलनाबाद निकले। चंडीगढ़ से सिरसा जा रहे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर मंगलवार दोपहर हिसार एयरपोर्ट पर पहुंचे। मुख्यमंत्री चार्टर्ड प्लेन से हिसार उतरे और यहां से गाड़ी में सिरसा के लिए रवाना हो गए। हिसार पहुंचने पर मुख्यमंत्री ने एयरपोर्ट पर चल रहे रनवे विस्तार और दूसरे कार्यों का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री ने कई अन्य विभागों के साथ अधिकारियों के साथ बैठक की और विभिन्न कार्यों की प्रगति की समीक्षा की। उन्होंने अधिकारियों के निर्देश दिए कि एयरपोर्ट विस्तार के दूसरे चरण के काम निर्धारित समयावधि में पूरे किए जाएं। इसके बाद सीएम हवाई पट्टी पर पहुंचे और वहां चल रहे कार्यों का निरीक्षण किया। टीकरी बॉर्डर खोलने पर चार घंटे मंथन, हरियाणा की हाई पावर कमेटी ने रखी अपनी बात, किसानों उद्योगपतियों को सुना, बॉर्डर का दौरा भी किया। केंद्र सरकार के तीन खेती कानूनों के खिलाफ 11 महीने से चल रहे किसानों के आंदोलन के चलते सीमा पर बंद पड़े सिंघू और टीकरी बॉर्डर को खुलवाने के लिए मंगलवार को अहम मीटिंग हुई। बहादुरगढ़ हुई इस बैठक में हरियाणा सरकार की ओर से गठित हाई पावर कमेटी की अध्यक्ष और प्रदेश के होम सेक्रेटरी यानी ASC Rajiv Arora, DGP PK Agarwal, ADGP Sandeep, commissioner Pankaj Yadav के अलावा झज्जर के डीसी श्यामलाल पुनिया, झज्जर के एसपी वसीम अकरम और सोनीपत के एसपी राहुल शर्मा शामिल हुए। इसमें किसान यूनियनों के प्रतिनिधि और उद्योगपति भी पहुंचे। तकरीबन चार घंटे चली बैठक में सरकारी अधिकारियों ने किसान यूनियनों के प्रतिनिधियों के सामने अपनी बात रखी। किसानों ने भी अधिकारियों को अपनी मांग और समस्या दोनों से अवगत कराया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद हरियाणा सरकार ने दिल्ली की सीमा पर चल रहे किसानों के आंदोलन की वजह से बंद पड़े रास्तों को खुलवाने के लिए प्रदेश स्तरीय हाई पावर कमेटी गठित की है।
बर्फबारी, बारिश, ओलावृष्टि से पारा गिरा। हिमाचल और उत्तराखंड में बर्फबारी, हरियाणा में इस हफ्ते बढ़ेगी ठंड, अब उत्तरी पश्चिमी हवा बढ़ाएगी ठिठुरन। हिमाचल और उत्तराखंड में बर्फबारी का दौर शुरू हो गया है। सोमवार को भी ताजा बर्फबारी हुई। हरियाणा में दो दिन बाद बारिश ओलावृष्टि के कारण सोमवार को हिसार का न्यूनतम तापमान चौदह दशमलव छह डिग्री पर आ गया, जो सामान्य से दो डिग्री कम है। मौसम विभाग के मुताबिक तीस अक्टूबर तक पहाड़ों की ओर से चलने वाली उत्तर पश्चिमी हवा हरियाणा, पंजाब समेत देश के मैदानी इलाकों में ठिठुरन बढ़ाएंगी। उधर हिमाचल में बर्फबारी के चलते एन एच जीरो जीरो तीन मनाली लेह मार्ग सरयू के आगे पूरी तरह से बंद है। दक्षिण पश्चिमी मानसून सोमवार को देश भर से विदा हो गया। हरियाणा से मानसून छह अक्टूबर को विदा हो गया था। मौसम विभाग के मुताबिक अगले एक हफ्ते उत्तर भारत में आसमान साफ रहेगा, मौसम शुष्क होगा, न्यूनतम तापमान में गिरावट आएगी। जबकि दक्षिणी राज्यों में उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पांडिचेरी में अगले पांच दिन तक भारी से बहुत भारी बारिश हो सकती है। डेंगू का कहर, पानीपत और टोहाना में छात्र समेत तीन की मौत। प्रदेश भर में डेंगू के एक दिन में तीन सौ अड़तालीस नए मरीज। प्रदेश के अस्पतालों में डेंगू से निपटने के लिए पर्याप्त संसाधन नहीं। डेंगू मलेरिया के लिए सितंबर से नवंबर माह को पीक सीजन माना जाता है। दोनों ही बीमारियों में रोजाना बढ़ रहे आंकड़े स्पष्ट भी कर रहे हैं। अक्टूबर का अंतिम सप्ताह आने तक डेंगू ने अपना कहर बरपाना शुरू कर दिया है। सोमवार को प्रदेश भर में डेंगू के तीन सौ अड़तालीस नए मरीज मिले। इस सीजन में डेंगू के मरीजों का आंकड़ा तीन हजार छह सौ सत्तावन पहुंच चुका है। पच्चीस अक्टूबर को फतेहाबाद में सबसे ज्यादा यानी अट्ठावन मरीज मिले। सोनीपत में छप्पन और नूह में चालीस केस मिले। पीजीआई समेत प्रदेश भर के सरकारी और निजी अस्पतालों के मेडिसिन ओपीडी में रोजाना सामान्य से चार से पांच गुना मरीज इलाज कराने पहुंच रहे हैं। वहीं बात करें दक्षिण हरियाणा के नारनौल शहर की, तो नारनौल के नागरिक अस्पताल में प्लेटलेट्स की व्यवस्था नहीं है। ऐसे में जिले के डेंगू से ग्रस्त मरीजों को उपचार के लिए दिल्ली, जयपुर व गुरुग्राम जाना पड़ रहा है या फिर निजी अस्पतालों में इलाज करवाना पड़ रहा है। चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय में बीएड में दाखिले के लिए शेड्यूल जारी किया। हरियाणा के सिरसा में स्थित चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय ने अपने शिक्षा विभाग तथा विश्वविद्यालय से संबद्ध गवर्नमेंट एडेड महाविद्यालय एवं निजी महाविद्यालयों में दो वर्षीय बीएड तथा बीएड स्पेशल प्रोग्राम के लिए दाखिला हेतु शेड्यूल जारी कर दिया है। विश्वविद्यालय के प्रवक्ता ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि विश्वविद्यालय के शिक्षा विभाग तथा गवर्नमेंट एडेड महाविद्यालयों में उक्त कोर्सों के लिए छब्बीस अक्टूबर से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तथा ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित की प्रक्रिया शुरू कर दी है, जो कि आठ नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक चलेगी, जबकि निजी महाविद्यालयों में अठारह नवंबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया जा सकेगा। इस बार दिवाली पर गाय के गोबर से बने दियों से घर होंगे जगमग। हरियाणा गौसेवा आयोग की ओर से अब कुछ नया करने का प्रयास किया जा रहा है। इसी क्रम में इस बार दिवाली के लिए लाखों दिए तैयार किए जा रहे हैं। यह दिए इस बार घरों को रोशन करेंगे, साथ ही गोबर से गमले भी तैयार किए जा रहे हैं। उक्त गमलों में पौधे लगाए जाएंगे जो पॉलीथीन का स्थान लेंगे और पर्यावरण को बचाया जा सकेगा। इतना ही नहीं, राज्य का गौसेवा आयोग आने वाले वक्त के लिए डीएपी खाद का विकल्प तैयार कर रहा है। देश और विभिन्न प्रदेशों में चल रही किल्लत को देखते हुए गौसेवा आयोग अब डीएपी का विकल्प तैयार करने में जुटा हुआ है। गाय के गोबर से प्रोम खाद बनाया जा रहा है। बाकायदा इसके कई दौर की लैब टेस्टिंग हो चुकी है। जल्दी इसका प्रोडक्शन शुरू होगा। आने वाले दिनों में यह खाद डीएपी के विकल्प के तौर पर मुहैया कराई जाएगी।
गन्ने का बीज खरीदने के लिए किसानों को एक एकड़ पर मिलेगा आठ हजार रुपये का अनुदान। गन्ना तकनीकी उद्देश्य परियोजना के तहत कृषि तथा किसान कल्याण विभाग द्वारा साल 2021-22 में सीईओ पंद्रह जीरो तेईस किस्म की एक आंख की बिजाई चार फुट फासले पर करने का आह्वान किया गया है। बीज खरीदने के लिए अधिकतम एक एकड़ के लिए आठ हजार रुपये का अनुदान राशि दी जानी तय है। एक आंख की बिजाई सह फसल के साथ किसी भी किस्म के गन्ना बिजाई करने पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत अनुदान देने का प्रावधान है। सहायक गन्ना विकास अधिकारी ने बताया कि किसान भाई कृषि तथा किसान कल्याण विभाग की वेबसाइट पर अपना आवेदन 30 नवंबर तक कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए सहायक गन्ना विकास अधिकारी के कार्यालय में भी संपर्क किया जा सकता है। विरोध के बीच ऐलनाबाद के चुनावी दंगल में उतरे दुष्यंत चौटाला, अभय चौटाला पर बोला हमला। ऐलनाबाद उपचुनाव के लिए अब तीन दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में राजनीतिक दलों द्वारा चुनाव प्रचार जोरों से किया जा रहा है। इनेलो, भाजपा, जेजेपी और कांग्रेस के नेता ऐलनाबाद पहुंचकर अपने अपने उम्मीदवार के लिए वोट मांग रहे हैं। इसी कड़ी में किसानों के विरोध के बीच प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला गठबंधन उम्मीदवार गोविंद कांडा के पक्ष में चुनाव प्रचार करने ऐलनाबाद पहुंचे। इस दौरान उन्होंने इनेलो के उम्मीदवार अभय चौटाला पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि ऐलनाबाद की जनता ने ग्यारह हजार वोटों के साथ इनेलो का विधायक बनाकर विधानसभा भेजा था। लोगों ने इस उम्मीद के साथ विधायक भेजा था कि वह विकास की बात करेंगे, लेकिन सवा साल में एक बार भी ऐलनाबाद की बात नहीं की और इसके बाद कह दिया कि जब तक कानून वापस नहीं होंगे तब तक विधानसभा नहीं जाऊंगा। दुष्यंत चौटाला ने कहा कि ऐलनाबाद की जनता गोविंद को चुनकर भेजे, जिम्मेदारी मेरी है, मैं विधानसभा के माध्यम से ऐलनाबाद के काम करवाने का काम करूंगा। हरियाणा में सेवानिवृत्त शिक्षकों को किया जाएगा पुनर्नियुक्त। हरियाणा के सरकारी मॉडल संस्कृति सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में रिक्त शिक्षकों के पदों को भरने की प्रक्रिया पूरी होने तक स्कूलों में हाल ही में हुए सेवानिवृत्त हुए शिक्षकों की पुनर्नियुक्ति की जाएगी। शिक्षकों की पुनर्नियुक्ति का कार्यकाल एक साल के लिए होगा। हरियाणा की शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर का कहना है कि मॉडल संस्कृति स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों का शिक्षकों के रिक्त पदों की वजह से शिक्षा विभाग नुकसान नहीं होने देगा। जब तक सरकार नियमित शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया को पूरा नहीं करती है तब तक उन सेवानिवृत्त शिक्षकों को स्कूल में पढ़ाने का काम सौंपा जाएगा जो हाल ही में सेवानिवृत्त हुए हैं। हरियाणा के स्कूलों में शिक्षक अट्ठावन साल की उम्र में सेवानिवृत्त होते हैं और अब पुनर्नियुक्ति के बाद शिक्षक उनसठ साल का पूरा कार्य करेंगे और स्कूलों में पढ़ाने का काम भी करेंगे। ऐलनाबाद उपचुनाव में खट्टर का दावा, ऐलनाबाद को अब सरकार के साथ चलने वाले विधायक की जरूरत। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने ऐलनाबाद हलके में वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप और सामाजिक न्याय के प्रणेता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को श्रद्धांजलि देकर उपचुनाव में प्रचार की शुरुआत की। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हलके के गांव रंधावा में एक जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि सत्रह सालों से विपक्ष में बैठे ऐलनाबाद को अब सरकार के साथ चलने और विकास की लड़ाई लड़ने वाले विधायक की जरूरत है। मुख्यमंत्री के साथ मंच पर सांसद सुनीता दुग्गल, कैबिनेट मंत्री चौधरी रणजीत सिंह, जेजेपी के नेता निशांत सिंह और अजय चौटाला भी मौजूद रहे।
कोहरे के कारण रेलवे ने रद्द की 18 ट्रेनें। उत्तर प्रदेश, बिहार, असम, पंजाब और गुजरात रूट पर नहीं चलेंगी ट्रेनें। उत्तरी भारत, मध्य भारत और पूर्वोत्तर राज्यों में अभी कोहरा पड़ना शुरू भी नहीं हुआ है कि उत्तर पश्चिम रेलवे ने अभी से ट्रेनें रद्द करना शुरू कर दिया है। दिसंबर, जनवरी और फरवरी में उत्तर प्रदेश, बिहार, असम, पंजाब और गुजरात राज्यों में ट्रेनों में सफर करने वाले यात्रियों को परेशानी होगी। रेलवे ने दिसंबर से लेकर जनवरी और फरवरी तक कुल अठारह ट्रेनों का संचालन रद्द किया है। दो ट्रेनों का संचालन आंशिक रूप से रद्द किया है। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण ने दिसंबर से फरवरी तक उत्तर प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और जम्मू कश्मीर राज्यों में घना कोहरा पड़ता है। इस दौरान ट्रेनों का संचालन मुश्किल हो जाता है। इसे देखते हुए हमने अजमेर सियालदह अजमेर, जैसलमेर काठगोदाम, रामनगर जैसलमेर, लालगढ़ गंगानगर डिब्रूगढ़ लालगढ़, बीकानेर दिल्ली सराय स्पेशल बीकानेर, जोधपुर दिल्ली सराय जोधपुर को एक दिसंबर से 28 फरवरी तक और भगत की कोठी जोधपुर कामाख्या भगत की कोठी साप्ताहिक स्पेशल को 2 दिसंबर से 25 फरवरी तक के लिए रद्द कर दिया है। इसके अलावा गाड़ी संख्या जीरो सैंतालीस बारह व जीरो सैंतालीस ग्यारह Shri Ganganagar Haridwar Shri Ganganagar daily special train को 1 दिसंबर से लेकर 28 फरवरी तक सहारनपुर स्टेशन से हरिद्वार के बीच रद्द रखने का निर्णय लिया है। कैप्टन आज सियासी धमाका करेंगे। अमरिंदर सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई, नई पार्टी का ऐलान कर सकते हैं। पंजाब कांग्रेस में हलचल बढ़ी। कैप्टन अमरिंदर सिंह बुधवार को पंजाब में सियासी धमाका करेंगे। इसके लिए अमरिंदर सिंह पिछले करीब एक महीने से वर्किंग कर रहे थे। कैप्टन ने आज चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला ली है। वे नई पार्टी की घोषणा कर सकते हैं। इस वजह से पंजाब कांग्रेस के भीतर हलचल तेज हो गई है। अमरिंदर के प्रेस कॉन्फ्रेंस का पता चलते ही कांग्रेस ने अपने विधायकों से संपर्क साध लिया है। इसके अलावा बड़े नेताओं की मूवमेंट पर भी नजर रखी जा रही है। चर्चा है कि अमरिंदर के साथ कांग्रेस के दिग्गज नेता भी कॉन्फ्रेंस में नजर आ सकते हैं। खासकर चरणजीत चन्नी के सीएम बनने के बाद मंत्री पद से हटाए विधायकों पर भी सबकी नजर रहेगी। इनमें राणा गुरमीत सोढी, साधु सिंह धर्मसोत, गुरप्रीत कांगड़, बलबीर सिद्धू और श्याम सुंदर अरोड़ा शामिल हैं। चर्चा यह भी है कि कांग्रेस के करीब पंद्रह विधायक अमरिंदर के संपर्क में हैं। गोल्ड सिल्वर अपडेट, त्योहारी सीजन में फिर अड़तालीस हजार के पार हुआ सोना, चांदी भी छियासठ हजार के करीब पहुंची। सराफा बाजार में सोना चांदी के दाम एक बार फिर बढ़ने लगे हैं। सराफा बाजार में सोना दो सौ चार रुपये महंगा होकर अड़तालीस हजार तीन सौ छियालीस रुपये प्रति दस ग्राम पर पहुंच गया है। वहीं चांदी की बात करें तो सराफा बाजार में चांदी एक सौ चालीस रुपये महंगी होकर पैंसठ हजार सात सौ बानवे रुपये प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है।